परम सत्कार्योग साथ संगे जी खवरिका चिके आखो तार्शी सत्कुरु गोबिन सिंग जी साथ संगे जी आज दी साके दा विशा है गुरु जी दा पॉंटे साहब निवास जिसनों गुरु साहब जी ने अनुपव करके नहान रियासत दे राजे दी अर्जमान के नहान राज दे इक नगर परिवार समेथ पॉंटे दर जा निवास किता राज काज हम पर अब आयो जब आयो जथा मुकत तब तर्म चलायो पांत पांत बन खेल शिकारा मारे रिच रोज संगारा देश चाल हम ते पुन पई सहर पांवटा की सुद लई के बेखत मासा अर्थात गुरुजी रिजद पॉंटे रहके शिकारा दिदा प्रोग्राम अरंब किता तो कुछ पहाडी राजे इस प्रोग्राम तो बहुत अखे होन लगे ते सगो राजे फते चांद नाल मुट पेडवी होगी एत्ते रेंद्या ही गुरुजी ने बवंजा कवियानू कटे करके संस्कृत लिखे शाष्त्रा पुराणा ते होर कुछ ग्रंता दा अनुवाद गुरु मुकी विच आपनी हजोरी विच क्रोणा शुरू करवा दिता सगो इत्ते निवाद समय ते पंत प्रकाष्ती लिखे तनुशार पॉंटे निवाद समय होर साहित रचना देनाल श्री ग्रंत सहव दिवाने विरची जेहा क्या कितक मास फिर पॉंटे बसकर गुर्मदतार बानी सुखदानी रची है जो ग्रंत मजार पंत प्रकाष्त तेई विश्राम अते पंगाणी युद भी होया फिर अनंदपुर वापस और ते नौदार युद ते हुसैनी युद ते होर भी पहाडी राजियां ते शाहे गश्ती फोजा नाल भी टकरा हुनलिया पर इत्यादिक युदा दे बावजूद कोई पंती ताकत गुरु जी उत्ते फते ना पासकी एसे ही दोरान अनंदपुर सहेव सहेत रचनाते संगते समागमा दा एक केंदर बनेया रहा ते सगों पहाडी राजियां ते तुर्की सेना नाल हुन्दी रेंदी मुट पेड नो त्यार विच रख देयां गुरु जीने अन कित करवाई जिस दी उत्तराई चड़ाई बहुत कठन है शी अनंदपुर निवास समे दे अन गिनत प्रसंग जो गुरु जी दे जो इतिहासा विच अंकित होनते बावजुद फेर वियो सारे वन्डन नहीं कित्ते गए जद कदे गुरु जीरन जीत नगारे नू चोटा मार दे दोना विच सिखा समेत कोड़यां उत्ते सवार होके सैर ते शिकार नू जान दे ता पीम चंद वर्गे पहाडी राजे बहुत खुरज जान दे ते कई उत्तरा चड़ा हुंदे रहे सास्रियकार